दोस्तों सभी का मेरा YouTube channel kanoon ki awaaz में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरा चैनल kanoon ki awaaz सब्सक्राइब नहीं किया है या बेल आइकन नहीं दबाया है तो आप बेल आइकन को दबा लें और नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन जानने के लिए आपको बेल आइकन जो है दबाना जरूरी है। लेकिन आप इस वीडियो को देखने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, जिससे मेरा मोटिवेशनल बढ़ता रहे और मैं ये समझूं कि ये वीडियो मैंने अच्छा बनाया है। दोस्तों बच्चे को गोद लेने की क्या प्रक्रिया है आपको मैं इस वीडियो में समझाऊंगा, लेकिन दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखना पड़ेगा। जब तक अंत तक नहीं देखोगे आपको इसके प्रक्रिया समझ में नहीं आएगी। दोस्तों किसी भी बच्चे को गोद लेने की क्या प्रक्रिया होती है ये आप जान सकते हैं। दोस्तों बच्चों को गोद लेने की प्रक्रिया होती है कि जिस माता पिता के अगर दो संतान है तो वो एक संतान को गोद दे सकता है। इसके साथ साथ अगर एक संतान है तो वो गोद नहीं दे सकता। गोद लेने वाले के भी अगर संतान नहीं है तो वो गोद ले सकता है। लेकिन इसकी कानूनी प्रक्रिया क्या है, कहाँ गोद की प्रक्रिया पूरी होती है, कहाँ किस प्रकार से बच्चे को गोद लिया जाता है। दोस्तों अगर किसी बुजुर्ग माता पिता के अगर लड़का नहीं है तो वो गोद किसी भी व्यक्ति के बच्चे को गोद ले सकता है कानूनी तौर पर। इसमें गोद लेने की जो प्रक्रिया है, जिनका पुत्र है उनके माता पिता और जो ले रहा है उनके माता पिता को दोनों को राजी होना पड़ेगा। दोनों को राजी खुशी होने के बाद ही बच्चे को गोद लिया जा सकता है और दिया जा सकता है। ये सारी प्रक्रिया उप रजिस्ट्रार जो पंजीयन अधिकारी है उनके सामने कराई जाती है, क्योंकि जिस प्रकार हर तहसीलदार या उससे जो रजिस्ट्रार है वहां बच्चे के गोद लेने वाले प्लस बच्चे को गोद देने वाले दोनों के माता पिता प्लस दो एविडेंस मौजूद होने चाहिए। वहां बेकायदा पूछा जाता है कि आप इन बच्चे को गोद ले रहे हो और आप इन बच्चे को गोद दे रहे हो, ये सारी चीजें वहां पूछी जाती है और आपको वहां अगर ये सारी चीजें हाँ सत्य है तो जब भी उसको वेरीफाई होता है। लेकिन दोस्तों गोद लेने की जो प्रक्रिया है, 18 साल का लड़का होना चाहिए जो गोद जा रहा है या गोद दे रहे हैं, वो सारी चीजें आपको अभी इस वीडियो में बता रहा हूं दोस्तों, क्योंकि ये प्रक्रिया रजिस्ट्रार के वहां बाकायदा एक परफॉर्मा होता है गोदनामे का, उसको भर के वहां जमा कराना पड़ता है और ऑनलाइन उनकी जो फीस लगती है वो फीस देनी पड़ती है। उसके बाद जो माता पिता प्लस दोनों के जो लेने वाले माता पिता और देने वाले माता पिता दोनों के फिंगर्स लगते हैं और फोटो खिंचाए जाते हैं। ऑनलाइन सारी चीज़ें ऑनलाइन होती है। और जो उप रजिस्ट्रार जो अधिकारी थे उनके सामने पेश होना पड़ता है, उनको बताना पड़ता है कि मैं दो बच्चे में इसमें से इस बच्चे का नाम ये है, उनको मैं गोद देना चाह रहा हूँ। और लेने वाले माता पिता को भी ये बताना पड़ता है कि मैं इन बच्चे को गोद ले रहा हूँ। ये सारी चीज़ें वहाँ जो रजिस्ट्रार ऑफिस है वहाँ उपपंजीयन जहाँ जमीन आदि की रजिस्ट्री होती है वहाँ सारी प्रकार की इस प्रकार से ही वहाँ गोदनामा की रजिस्ट्री होती है। रजिस्टर्ड गोदनामा होता है जिसको कभी भी लेने वाला माता पिता बदल नहीं सकता। वो ये नहीं कह सकता कि मैंने बच्चे को गोद नहीं लिया। ये सारी चीजें वहाँ प्रूव करनी पड़ती है। इसलिए दोस्तों कभी भी किसी भी लड़के को गोद लेने के लिए सारे डॉक्यूमेंट चाहिए, क्योंकि दोनों जो गोद ले रहे हैं उनके माता पिता के आधार कार्ड प्लस फोटो, जो दे रहे हैं उनके आधार कार्ड प्लस फोटो, दो एविडेंस है उनके आधार कार्ड प्लस फोटो, ये सारी चीजें वहाँ जम फॉर्म के साथ लगानी पड़ती है, सारी चीजें करनी पड़ती है, उसके बाद ही वैलिड गोदनामा होता है। इसलिए दोस्तों कभी भी किसी भी बुजुर्ग माता पिता को अगर गोद लेना है किसी के बच्चे को तो ये प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा और ये सारी प्रक्रिया होने के बाद ही रजिस्टर्ड गोदनामा वैलिड होता है, जिसकी फीस वहाँ भरनी पड़ती है। इसके बाद ये कब गोदनामा कब सक्रिय होता है दोस्तों, जब जिस माता पिता ने जिस व्यक्ति को, जिस लड़के को गोद लिया है उनके मरने के तुरंत बाद, उनके मरने के बाद एक गोदनामा लागू होता है। लेकिन जब तक वह जीवित है जब तक उनकी जायदाद या संपत्ति में उनका इंटरफेयर नहीं कर सकता। लेकिन उनके मरने के बाद रजिस्टर्ड जो गोदनामा है उनकी संपत्ति, जायदाद, हर प्रकार की जो सुख सुविधाएं या हर प्रकार का जो भी उनके माता पिता की सेवा करना उनका दायित्व बन जाता है। इसलिए दोस्तों अगर ये वीडियो आपके समझ में आए या अच्छा लगे तो उसको एक लाइक जरूर कर दे, और अगर आपको समझ में नहीं आए तो आप मुझे कमेंट्स करके पूछ सकते हो कि इसकी और क्या प्रक्रिया है, मैं सारी आपको कमेंट्स में जवाब दूंगा। और अच्छा लगे तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और एक लाइक जरूर कर दें।